Hey guys, very good morning to everybody. I hope everybody is doing fine. और जैसा कि आप आपको अपने स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आज हम बात करने वाले हैं UGC NET के बारे में। तो इसका जो फॉर्म फिलअप है वो ऑलरेडी चल रहा है, ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है। तो जो लोग भी you know U G C NET को लेकर के इंटरेस्टेड है, कॉमर्स जिनका सब्जेक्ट है, वो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ पे ऑनलाइन वीडियोस प्रोवाइड करूंगा, जहाँ पे मैं आपको UGC NET पढ़ाऊंगा। एंड uh, जो फॉर्म निकला है, जो फॉर्म फिलअप अभी चल रहा है seventeen of January two thousand twenty three, जिसका लास्ट डेट है, मैं इसके बारे में अभी आपको पूरी जानकारी दूंगा। इस वीडियो के साथ बने रहिए एंड I hope कि ये चैनल आपको काफी हेल्प करेगा UGC NET को क्लियर करने में। तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं बिना समय बर्बाद किए। उसके पहले कहना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहे। यूजीसी के नोट्स के लिए अगर आप लेना चाहते हैं तो यूजीसी नोट्स आपको यहाँ पे चार्जेबल पड़ेंगी, पर बहुत ज्यादा चार्ज नहीं होगा, एक नॉमिनल सा फी मैं रखूंगा। हालांकि अभी इसके ऊपर ज्यादा बातचीत नहीं हुई है, हम लोगों ने अभी तक फी डिसाइड नहीं करा है, तो सून ही आपको इसके बारे में भी जानकारी दे दी जाएगी। ठीक है, तो चलिए फिर देख लेते हैं। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, UGC NET दो हज़ार तेईस जो दिसंबर में होने वाला है वो अब तेईस में होगा। दिसंबर दो हज़ार बाईस का जो नेट है वो फरवरी दो हज़ार तेईस में आपका जो है एग्जाम होने वाला है। फॉर्म फिलअप उसके लिए जो स्टार्ट हो चुका है उनतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस से लेकर के सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस तक आपका जो है फॉर्म फिलअप चलने वाला है। अप टू फाइव पी एम, शाम के पांच बजे तक, सत्रह जनवरी के शाम के पांच बजे तक आप UGC NET के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे सिर्फ कॉमर्स ही नहीं, टोटल तिरासी सब्जेक्ट्स हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। आपको यहाँ स्क्रीन पर दिख रहा होगा तिरासी सब्जेक्ट्स यहाँ पे है जहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा देखो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर आपको करेक्शन करने की आवश्यकता है, अगर आपको लगता है कि आपको करेक्शन करना है अपने फॉर्म में, तो वो करेक्शन का जो विंडो है वो उन्नीस और बीस तारीख के बीच में जो है आपको खुला हुआ मिलेगा। उन्नीस और बीस तारीख को बीस की रात साढ़े ग्यारह बजे तक आपको जो है ये विंडो खुला हुआ मिलेगा जहां पे आप करेक्शंस कर पाओगे। एक लाइन मैंने यहाँ पे छोड़ दिया जो कि मिस हो गया एक्चुअली। आप देखो फॉर्म फिलअप तो आपको सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस तक कर लेना है। पेमेंट अगर आप अट्ठारह को भी करोगे तो चलेगा। पेमेंट आपको अठारह तारीख अठारह जनवरी दो हज़ार तेईस को रात साढ़े ग्यारह मतलब ग्यारह बजकर पचास मिनट से पहले कर लेनी है आपकी पेमेंट। फॉर्म फिलअप आपको सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस तक कर लेना है, उसके बाद आप फॉर्म फिलअप नहीं कर पाओगे। और अठारह जनवरी दो हज़ार तेईस रात ग्यारह बजकर पचास मिनट तक आपको पेमेंट कर देना है, उसके बाद आप पेमेंट भी नहीं कर पाओगे। तो बिना पेमेंट के आपका फॉर्म सबमिशन भी नहीं हो पाएगा। उसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया, करेक्शन विंडो आपका उन्नीस और बीस को खुला हुआ रहेगा साढ़े ग्यारह बजकर पचास मिनट तक, तो इसको आप कर लेना। साथ ही साथ आपका जो announcement of city of exam centre, आपका जो एग्जाम सेंटर है वो कहाँ पड़ेगा, किस जगह में आपको एग्जाम देने के लिए जाना है, उसका अनाउंसमेंट जो है आपको फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में देखने को मिल जाएगा। ठीक है, आप अपना एडमिट डाउनलोड कर सकते हो सेकंड वीक ऑफ फरवरी से, फरवरी की सेकंड वीक से आप अपना एडमिट डाउनलोड आप कर पाओगे। जो एग्जामिनेशन की डेट्स हैं, आपको पता है कि UGC NET के बहुत सारे पेपर्स होते हैं, तो सारे पेपर्स को एक ही दिन कंडक्ट करा पाना पॉसिबल नहीं हो पाता है, इसीलिए यहाँ पे जो है ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी से लेकर के दस मार्च तक कॉन्टिन्यूअस जो है आपके एग्जामिनेशन के डेट्स होंगे। किसी दिन कॉमर्स होगा, किसी दिन हिंदी होगा, किसी दिन इंग्लिश होगा, किसी दिन हिस्ट्री होगा, अलग अलग सब्जेक्ट्स का अलग अलग डेट होगा। तो कॉमर्स का डेट I hope कि मार्च में पड़ेगा, वो फेब में नहीं पड़ने वाला। तो टाइम है आपके पास तकरीबन दो महीने कंप्लीट आपके पास टाइम है, तो डेफिनेटली इसको अच्छे तरीके से you know utilise कीजिए। तो ये एग्जाम की डेट्स मैंने आपको बता दी हैं। अगला है सेंटर डेट एंड शिफ्ट। तो कौन सा सेंटर आपका एग्जामिनेशन पड़ेगा, किस डेट पे पड़ेगा और किस शिफ्ट पे होगा, ये आपको इंडिकेट आपको कर किया जाएगा एडमिट कार्ड पे। जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करोगे तो वहां पे आपको सारी चीजें जो है पता चल जाएंगी कि कौन से सेंटर पे आपका एग्जाम है, किस डेट को है और किस शिफ्ट को है। शिफ्ट दो तरह के होते हैं, एक तो मॉर्निंग वाला शिफ्ट है, ठीक है ना, और एक डे वाला शिफ्ट है शिफ्ट है। तो दोनों में से कोई एक शिफ्ट आपको जो है पड़ेगा, ठीक है। आंसर की जो है उसको बाद में वेबसाइट के ऊपर डाल दिया जाएगा। वेबसाइट के बारे में भी यहाँ जानकारी दे दी गई है, दो वेबसाइट यहाँ पे बताया गया है, यहाँ पे आप कर सकते हो। एप्लीकेशन फी की अगर बात करें तो जनरल और जो अनरिजर्व्ड होते हैं, जनरल को ही अनरिजर्व्ड बोलते हैं, उनको ग्यारह सौ रुपए पेमेंट करना है। जो जनरल की जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन जो है ई डब्ल्यू एस, जो कि अभी रिसेंटली प्रधानमंत्री मोदी ने इसको ऐड करा था, रिसेंटली नहीं काफी दो तीन साल तो हो ही गए हैं तकरीबन, तो इन लोगों को प्लस ओ बी सी के जो स्टूडेंट्स हैं नॉन क्रीमी लेयर वाले, जिनकी इनकम आठ लाख से कम है सालाना, वो पांच सौ पचास रुपए फी पेमेंट करके अपना कर सकते हैं। याद रखना आपके पास ओ बी सी एन सी एल का सर्टिफिकेट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप आपको लगता है कि आप ओ बी सी में हो आपने अप्लाई कर दिया, ऐसे नहीं चलेगा। आपके पास सर्टिफिकेट भी प्रॉपर होना चाहिए, क्योंकि जब भी स्क्रूटनी होगी, वेरिफिकेशन होगा, तो आपको ये सर्टिफिकेट की आवश्यकता पड़ेगी। इसके अलावा S C S T P W D और थर्ड जेंडर, इनके लिए सिर्फ दो सौ पचहत्तर रुपए ही पे करने बनते हैं, इनको उससे ज्यादा पेमेंट नहीं करना है, ठीक है। इसके अलावा कुछ कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि अब मैं चाहूंगा कि आप एक बार पढ़ लो, उतना ज्यादा जरूरी नहीं है। यहाँ पे वही सब बोला जाएगा कि ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर अच्छे तरीके से देने है ना, और उसको ऐसा कोई मोबाइल नंबर नहीं देने जो कि आने वाले समय में तुरंत बंद हो जाएगा, कम से कम छह महीने चलने चाहिए वगैरह वगैरह। आपको ऑनलाइन मेड ही यूज करना है फॉर्म फिलअप का, आपको ऑफलाइन मोड में किसी भी तरह का फॉर्म फिलअप नहीं करना है, आपको कोई हार्ड कॉपी नहीं भेजना है सेंटर में, इस तरह की चीजें हैं। और अगर आप किसी भी तरह की कोई डिफिकल्टी होती है अप्लाई करने में तो आप इन दोनों टोल फ्री नंबर पे आप कॉल कर सकते हो। सिंपल इसको याद कर लो, इसको लिख लो, या फिर आप मेल कर सकते हो। इन सब चीजों का आप नोट डाउन कर सकते हो। अगर आपको फॉर्म फिलअप करने में कोई भी दिक्कत हो रही है तो आप नोट डाउन करके रखो, ये उस टाइम पे आपके काम आ जाएंगे। तो ये पूरा का पूरा जो है आपका नोटिफिकेशन था जो मैंने अभी आपको पूरी बात बताई है। अगर आपको किसी भी तरह का डाउट स्टिल इस नोटिफिकेशन में है तो आप, आप मुझसे पूछ सकते हो। इस वीडियो के तुरंत बाद में इग्नू का जो I mean net का जो फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर है उसका सिलेबस भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं अगले क्लास में लेक्चर्स के साथ। अपना ख्याल रखो, बाय बाय, thank you.